नमस्कार, ये AKASHVANI है। अभी आप दिनेश कुमार सिंह से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पेरिस में बेस्टिल डे परेड में सम्मानित अतिथि के रूप में लिया भाग। चंद्रयान मिशन श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से सफलतापूर्वक प्रक्षेपित। दिल्ली के कुछ हिस्सों में आज भी बाढ़ की स्थिति और जल भराव की समस्या बरकरार। डोमिनिका में वेस्टइंडीज के साथ पहले क्रिकेट टेस्ट मैच में भारतीय टीम पहली पारी में अपने कल के स्कोर दो विकेट पर 312 रन से आगे खेलेगी। और विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट में Carlos Alcaraz, Daniil Medvedev, Novak जोकोविच और जानिक सिनर आज पुरुष सिंगल सेमीफाइनल के मुकाबले खेलेंगे। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज पेरिस में बेस्टिल डे परेड में मुख्य अतिथि के रूप में हिस्सा लिया। वायुसेना के विमान सहित भारत की तीनों सेनाओं की टुकड़ी इसमें भाग ले रही है। फ्रांस के राष्ट्रीय दिवस या बेस्टिल डे का फ्रांसीसी चेतना में इसका विशेष महत्व है। फ्रांस की क्रांति के दौरान सत्रह सौ नवासी में बेस्टिल जेल पर लोगों ने धावा बोल दिया था। बेस्टिल दिवस समारोह में बेस्टिल दिवस परेड मुख्य आकर्षण है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज शाम फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों के साथ प्रतिनिधि स्तर की वार्ता करेंगे। वे भारत और फ्रांस की कंपनियों के मुख्य कार्यकारी अधिकारियों और फ्रांस के जाने माने लोगों से बातचीत करेंगे। फ्रांस के राष्ट्रपति आज रात प्रसिद्ध लाउरे संग्रहालय में रात्रिभोज का आयोजन करेंगे। श्री मोदी फ्रांस की सरकारी यात्रा पर कल पेरिस पहुंचे। उन्होंने फ्रांस के प्रधानमंत्री एलिजाबेथ बोर्न और फ्रांस की संसद के अध्यक्ष गेरार्ड लार्चर के साथ बैठकें की। उन्होंने आपसी हित के कई मुद्दों पर विचार विमर्श किया और विभिन्न क्षेत्रों में दोनों देशों के बीच सहयोग बढ़ाने के लिए मिलकर काम करने पर सहमत हुए। राष्ट्रपति मैक्रों ने एलिसी पैलेस में निजी रात्रिभोज के बाद श्री मोदी को फ्रांस के सबसे बड़े नागरिक और सैनिक सम्मान the Grand Cross of the Legion of Honour से सम्मानित किया। कल रात एक कार्यक्रम में भारतीय समुदाय के लोगों से बातचीत करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत लोकतंत्र की जननी और विविधता का मॉडल है। उन्होंने कहा कि भारत नई विश्व व्यवस्था की ओर बढ़ रहा है और भारत की भूमिका भी लगातार बदल रही है। उन्होंने कहा कि आज भारत में प्रमुख बदलाव हो रहा है और इस परिवर्तन का आधार भारतीय नागरिकों के साथ जुड़ा हुआ है। भारत की भुगतान व्यवस्था यूपीआई के बाजार विस्तार में तेजी लाते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने यह भी घोषणा की कि दोनों देश फ्रांस में इस भुगतान व्यवस्था का उपयोग करने पर सहमत हुए हैं। उन्होंने कहा कि यह सुविधा आईफिल टावर से शुरू होगी, जहां भारतीय पर्यटक मोबाइल ऐप का उपयोग करते हुए भारतीय रुपये में भुगतान कर सकते हैं।
प्रधानमंत्री ने घोषणा की कि फ्रांस में मास्टर्स करने वाले भारतीय विद्यार्थियों को अध्ययन के बाद अब पाँच वर्ष का वर्क वीज़ा दिया जाएगा। इससे पहले दो वर्ष का वर्क वीज़ा दिया जाता था। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत फ्रांस भागीदारी का मज़बूत आधार जनसंपर्क है। उन्होंने कहा कि दोनों देश इक्कीसवीं शताब्दी में कई चुनौतियों का मुकाबला कर रहे हैं। श्री मोदी ने कहा कि ऐसी कठिन परिस्थिति में दोनों देशों के बीच सामरिक भागीदारी का महत्व और भी बढ़ जाता है। प्रधानमंत्री ने कहा कि सौ वर्ष पहले भारतीय सैनिक अपने कर्तव्य का पालन करते हुए फ्रांस की धरती पर शहीद हो गए थे। उन्होंने कहा कि फ्रांस के युद्ध में शामिल होने वाले रेजिमेंट में एक पंजाब रेजिमेंट राष्ट्रीय दिवस परेड में भाग लेने जा रहा है। राष्ट्रपति मैक्रो ने प्रधानमंत्री मोदी के सम्मान में एलसी पैलेस में निजी रात्रिभोज का आयोजन किया। हमारे संवाददाता ने बताया कि इस वर्ष भारत फ्रांस सामरिक भागीदारी के 25 वर्ष पूरे हो रहे हैं। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने आज श्रीहरिकोटा से चंद्रयान थ्री मिशन को सफलतापूर्वक प्रक्षेपित कर दिया है। इन्हें 642 टन के वज़न वाले प्रक्षेपण यान एल वी एम थ्री से भेजा गया। दिन में दो बजकर पैंतीस मिनट और सत्रह सेकंड पर सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से छोड़ा गया। विज्ञान और प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह और इसरो के पूर्व अध्यक्ष इसरो के नियंत्रण कक्ष में इस प्रक्षेपण के साक्षी बने। वैज्ञानिकों और उनके परिवारों के अलावा सैकड़ों पंजीकृत लोगों ने भी परिसर के बाहर इस प्रक्षेपण को देखा। इसके अतिरिक्त देश दुनिया से 200 से अधिक पत्रकार भी इस ऐतिहासिक प्रक्षेपण को देखने के लिए इसरो के मीडिया केंद्र में उपस्थित थे। चंद्रयान थ्री मिशन में इसरो की लगभग 25 महिला इंजीनियर और वैज्ञानिक इसमें सीधे रूप से जुड़े थे। चंद्रयान थ्री के मिशन निदेशक मोहन कुमार और रॉकेट निदेशक बीजू सी थॉमस और प्रक्षेपण यान निदेशक डॉक्टर पी वीरामुथुवेल हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चंद्रयान थ्री के सफल प्रक्षेपण को अंतरिक्ष क्षेत्र में भारत के लिए एक और महत्वपूर्ण उपलब्धि बताया है। उन्होंने अथक प्रयासों से इस मिशन को सफल करने वाले वैज्ञानिकों और इसरो की पूरी टीम को बधाई दी है। राष्ट्रपति ने कहा कि यह मिशन अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी में आगे बढ़ने की भारत की दृढ़ प्रतिबद्धता को दर्शाता है। पीएम मोदी ने कहा है कि यह हर भारतीय के सपनों और महत्वाकांक्षाओं को ऊपर उठाते हुए ऊँची उड़ान भरने वाला कदम है। श्री मोदी ने कहा कि यह महत्वपूर्ण उपलब्धि भारतीय वैज्ञानिकों के अथक समर्पण का प्रमाण है। उन्होंने कहा कि वे उनकी भावना और प्रतिभा को सलाम करते हैं। चंद्रयान थ्री के मिशन निदेशक मोहन कुमार ने कहा कि L V M three M four भारी उपग्रहों को ले जाने के लिए एक सफल और भरोसेमंद प्रक्षेपण यान के रूप में साबित हुआ है। चंद्रयान थ्री के प्रक्षेपण के बाद उन्होंने कहा कि अधिक वज़न वाले उपग्रहों को ले जाने के लिए प्रक्षेपण यान में महत्वपूर्ण सुधार किए गए हैं।
अमेरिकी संसद ने अरुणाचल प्रदेश को भारत का अभिन्न अंग बताते हुए एक प्रस्ताव पारित किया है। प्रस्ताव में इस बात की पुष्टि की गई है कि अमेरिका भारत के राज्य अरुणाचल प्रदेश और चीन के बीच मैकमोहन लाइन को अंतर्राष्ट्रीय सीमा के रूप में मान्यता प्रदान करता है। अमेरिका ने चीन के इस दावे को खारिज कर दिया है कि अरुणाचल प्रदेश का एक बड़ा हिस्सा उसका क्षेत्र है। अब यह प्रस्ताव मतदान के लिए सीनेट में जाएगा। इस बीच सेनेटर हैगर्टी ने कहा है कि एक ऐसे समय में जबकि चीन स्वतंत्र और मुक्त हिंद प्रशांत क्षेत्र के लिए गंभीर खतरा बना हुआ है, अमेरिका के लिए भारत के साथ मिलकर काम करना बहुत महत्वपूर्ण है। विदेश मंत्रालय ने आज कहा कि न्यायपालिका सहित सभी स्तरों पर भारतीय अधिकारी मणिपुर में शांति, सद्भाव और कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए कदम उठा रहे हैं। यूरोपीय संसद में मणिपुर के घटनाक्रम पर चर्चा पर मीडिया के सवालों के जवाब में विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने कहा कि भारत के आंतरिक मामलों में इस तरह का हस्तक्षेप स्वीकार नहीं है और यह औपनिवेशिक मानसिकता को दर्शाता है। उन्होंने कहा कि यूरोपीय संसद को सलाह दी जाएगी कि वह अपने आंतरिक मुद्दों पर अपने समय का अधिक सार्थक उपयोग करे। केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव आज हरियाणा के गुरुग्राम में एनएफटी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मेटावर्स के युग में अपराध और साइबर सुरक्षा पर जी ट्वेंटी सम्मेलन के समापन सत्र को संबोधित करेंगे। कल सम्मेलन के पहले दिन जी ट्वेंटी देशों और विभिन्न निकायों के प्रतिभागियों और प्रतिनिधियों द्वारा साइबर अपराध से प्रभावी ढंग से निपटने के लिए व्यापक विचार विमर्श किया गया। सदस्यों ने इंटरनेट गवर्नेंस, डीपीआई सुरक्षित करने, मेटावर्स और डिजिटल स्वामित्व पर आयोजित तीन तकनीकी सत्रों के दौरान साइबर अपराध के खतरे से निपटने और साइबर स्पेस को सुरक्षित करने की रणनीतियों को साझा किया। आज सम्मेलन के दूसरे और अंतिम दिन कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी artificial intelligence, crypto currency, darknet और आईसीटी के आपराधिक उपयोग की चुनौतियों पर तीन तकनीकी सत्र आयोजित किए जाएँगे। प्रतिभागी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, साइबर सुरक्षा, डार्कनेट, क्रिप्टोकरेंसी, मनी लॉन्ड्रिंग, बाल शोषण और सूचना साझाकरण पर चर्चा करेंगे। दिल्ली के कुछ हिस्सों में आज भी बाढ़ जैसी स्थिति और जलभराव की समस्या बनी हुई है। आज सुबह ग्यारह बजे पुराने रेलवे पुल पर यमुना नदी का जलस्तर खतरे के निशान दो सौ आठ दशमलव तीन पाँच मीटर से ऊपर था। यमुना बाजार, राजघाट, आईटीओ, मजनू का टीला, सिविल लाइंस और गीता कॉलोनी में जलभराव और बाढ़ जैसी स्थिति देखी जा रही है। आज सुबह सराय काले खां के पास एनएच 24 पर यातायात बाधित होने की खबर है। जम्मू कश्मीर में कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच 7,200 से अधिक अमरनाथ तीर्थयात्रियों का बारहवां जत्था आज तड़के जम्मू आधार शिविर से कश्मीर के बालतल और पहलगाम आधार शिविरों के लिए रवाना हुआ। कुल 7,245 तीर्थयात्री आज कड़ी सुरक्षा के बीच दो सौ छाछठ वाहनों से भगवती नगर आधार शिविर जम्मू से कश्मीर घाटी के लिए रवाना हुए। उनमें से 3,144 तीर्थयात्रियों ने सबसे छोटे बालतल मार्ग को प्राथमिकता दी, जबकि 4,101 ने पारंपरिक और सबसे लंबे नूनवान पहलगाम मार्ग को चुना।
डोमिनिका में वेस्टइंडीज के साथ पहले क्रिकेट टेस्ट मैच के तीसरे दिन आज भारत पहली पारी में दो विकेट पर तीन सौ बारह रन से आगे खेलेगा। प्रारंभिक बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल और रोहित शर्मा के शतक की बदौलत भारत ने वेस्टइंडीज पर अब तक एक सौ बासठ रन की बढ़त बना ली है। विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट के महिला सिंगल्स में चेक गणराज्य की मार्केटा वोंद्रोसोवा और ट्यूनीशिया की ओन्स जेबुर फाइनल में पहुँच गई हैं। सेमीफाइनल में मार्केटा वोंद्रोसोवा ने यूक्रेन की एलिना स्वितोलिना को हराया। दूसरे सेमीफाइनल में ओन्स जुबेर ने बेलारूस की आर्यना सबालेंका को पराजित किया। इसी के साथ समाचार बुलेटिन समाप्त हुए। नमस्कार।